आज हम जिस टॉपिक के बारे में जानेंगे, जिस टॉपिक का अध्ययन करेंगे, वो है पूंजी बजटन। सभी व्यावसायिक संस्थाओं संस्थाओं में किए जाने वाले व्यय सामान्यतः दो प्रकार के होते हैं। एक तो वे व्यय जिनका लाभ संस्था को अधिक से अधिक एक वर्ष की अवधि में प्राप्त हो जाता है और ऐसे व्ययों को आयगत व्यय कहा जाता है। दूसरे वे व्यय जिनका लाभ संस्था को एक से अधिक वर्षों में प्राप्त होता है। इस प्रकार के व्यय भूमि, भवन, मशीन आदि स्थायी संपत्तियों के क्रय पर किए जाते हैं। ऐसे सभी व्ययों को पूंजीगत व्यय कहा जाता है। पूंजीगत व्ययों का दीर्घकालीन नियोजन तथा उनके करने या न करने के बारे में सही निर्णय लेना प्रबंधक का एक महत्वपूर्ण दायित्व है। इस दायित्व का निर्वहन करने के लिए प्रबंध जिस तकनीक का प्रयोग करता है, वह पूंजी बजटन कहलाती है। पूंजी बजटन का आशय वित्त के विभिन्न स्रोतों से पूंजी प्राप्त करने के लिए बजट बनाने से नहीं है, बल्कि यह संस्था की दीर्घकालीन लाभदायकता को अधिकतम करने के उद्देश्य से पूंजी व्ययों के नियोजन व नियंत्रण की प्रक्रिया है। इसको इस प्रकार से भी हम कह सकते हैं कि पूंजी बजटन एक प्रकार से पूंजी व्यय बजटन है। परिभाषा के रूप में देखें तो पूंजी बजटन को इस प्रकार से परिभाषित कर सकते हैं कि पूंजी बजटन पूंजी के दीर्घकालीन नियोजन से संबंधित एक प्रक्रिया है, जिसके अंतर्गत पूंजीगत विनियोग की भावी लाभोत्पादकता का अध्ययन करना, उसकी पूंजी लागत की गणना करके अर्जन और लागत की तुलना करना तथा अंत में उस विनियोग के करने अथवा न करने के बारे में अंतिम निर्णय लेना सम्मिलित है। पूंजी बजटन की दो तीन विशेषताएँ हैं, जैसे अत्यधिक संभावित आय इससे प्राप्त हो सकती है, तुलनात्मक रूप से जोखिम की मात्रा ज़्यादा होती है और प्रारंभिक विनियोग तथा अप्रत्याशित लाभों के बीच तुलनात्मक रूप से दीर्घकालीन अवधि होती है। तो ये पूंजी बजटन का अर्थ है। इसके बाद हम आते हैं पूंजी बजटन के उद्देश्यों पर। पूंजी बजटन के उद्देश्यों में पहला है कि प्रस्तावित पूंजी व्ययों का मूल्यांकन। इस बजट की सहायता से, पूंजी बजटन की सहायता से बजट अवधि में संस्था द्वारा विभिन्न संपत्तियों के लिए किए जाने वाले व्ययों का मूल्यांकन किया जाता है। ऐसा करने से प्रत्येक व्यय की सार्थकता मापी जा सकती है। दूसरा है प्राथमिकताओं प्राथमिकता निर्धारित करना। प्राथमिकता निर्धारित करने का आशय विभिन्न परियोजनाओं को उनकी लाभप्रदता के क्रम में अरेंज करने से है। पूंजी बजट द्वारा ऐसी विभिन्न पूंजी परियोजनाओं में प्राथमिकता निर्धारित की जाती है। इसके पश्चात इनमें से सबसे अधिक लाभप्रद योजना को या लाभप्रद परियोजना का चुनाव किया जाता है। तीसरा है पूंजी व्ययों में, पूंजी व्ययों पर नियंत्रण। अन्य व्यावसायिक बजटों की भांति पूंजी बजट का भी एक प्रमुख उद्देश्य संस्था के विभिन्न विभागों द्वारा किए जाने वाले पूंजी व्ययों को नियंत्रित करना है। इसमें वास्तविक व्ययों की पूर्व निर्धारित व्ययों से तुलना करके इन पर प्रभावकारी नियंत्रण रखा जा सकता है। नेक्स्ट है भूतकालीन निर्णयों का विश्लेषण करना। पूंजी बजट की सहायता से गत अवधि में किए गए व्ययों का विश्लेषण किया जाता है, जिससे यह जाना जा सके कि वे निर्णय किस सीमा तक सही थे। और आखिरी है इसमें स्थायी संपत्तियों का मूल्यांकन। पूंजी बजट अवधि के अंत में बनाए जाने वाले चिट्ठे के लिए स्थायी संपत्तियों के मूल्यांकन समंक पूंजी बजटन से उपलब्ध हो जाते हैं। इससे प्रक्षेपित चिट्ठा आसानी से बनाया जा सकता है। तो ये कुछ पूंजी बजटन के उद्देश्य। इसके बाद हम आते हैं पूंजी बजटन की विशेषताएँ या उन तथा उनके महत्व पर। पहली है इसमें दीर्घकालीन प्रभाव। पूंजी व्यय निर्णयों की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता इसका संस्था की भावी लाभदायकता और लागत संरचना पर प्रभाव है। ये संस्था की वृद्धि दर एवं दिशा को प्रभावित करते हैं। एक उचित निर्णय आश्चर्यजनक प्रत्यय दे सकता है, जबकि गलत विनियोग निर्णय संस्था के अस्तित्व को खतरे में डाल सकता है। इसलिए कहा जाता है कि पूंजी व्यय निर्णय संस्था के भाग्य को तय करते हैं। तो इसके दीर्घकालीन प्रभाव होते हैं। दूसरा है जोखिम से संबद्ध। किसी भी संस्था में कोषों के दीर्घकालीन विनियोजन में अनेक प्रकार का जोखिम होता है। एक विनियोग प्रस्ताव के फलस्वरूप संस्था के औसत लाभों में वृद्धि होती है, परंतु साथ ही साथ उसकी अड़चनों में बार बार उच्चावचन भी होते हैं। ऐसा निरंतर शोध एवं तकनीकी विकास के कारण ग्राहकों की अगला है कोषों का बड़ा आकार। पूंजी व्यय निर्णयों में स्थायी संपत्तियों की अवाप्ति अथवा कुछ विशाल परियोजनाओं के क्रियान्वयन हेतु अधिक कोषों की आवश्यकता होती है।
अधिकांश संस्थाएँ ऐसे अधिक कोष उपलब्ध नहीं करा सकती क्योंकि उनके पूंजी संसाधन सीमित होते हैं। इसलिए यह आवश्यक है कि वृहत पूंजी कोषों का, बड़े पूंजी कोषों का विनियोग पूर्ण मूल्यांकन के साथ ही लाभप्रद परियोजनाओं में किया जाना चाहिए और इसके लिए पूंजी बजटन एक महत्वपूर्ण मार्ग उपलब्ध कराता है। अगला है अप्रत्यावर्ती निर्णय। पूंजी बजटन निर्णय अप्रत्यावर्ती होते हैं तथा विनियोजित राशि वापस वसूल नहीं की जा सकती। यह इस कारण है कि पुरानी पूंजी संपत्तियों के लिए न तो कोई बाजार होता है और न ही इन संपत्तियों को अन्य किसी लाभदायक विकल्प में परिवर्तित किया जा सकता है। केवल एक ही उपाय है कि इनको गहरी हानि पर निस्तारण किया जा सके। इसलिए ऐसे निर्णय परियोजना की बारीकी के विस्तृत जांच एवं मूल्यांकन करने के पश्चात ही किए जाने चाहिए और पूंजी बजटन इस कार्य में सहयोग प्रदान करता है। नेक्स्ट है संस्था की प्रतिस्पर्धात्मक शक्ति पर प्रभाव। पूंजी बजटन निर्णय संस्था के भावी लाभों एवं लागतों का निर्धारण करते हैं, जो कि अंततः संस्था की प्रतिस्पर्धात्मक शक्ति को प्रभावित करते हैं। अगला है लागत संरचना पर प्रभाव। पूंजी बजटन निर्णयों के परिणाम स्वरूप एक संस्था को एक बहुत बड़ी राशि स्थायी व्यय जैसे पर्यवेक्षण व्यय, बीमा, भवन किराया, भूमि पर पूंजी पर ब्याज आदि के रूप में वहन करनी पड़ती है। यदि परियोजना भविष्य में असफल हो जाती है अथवा अपेक्षित रूप से लाभ कम अर्जित करती है तो संस्था को इन स्थायी व्ययों का भार वहन करना होता है, जो कि संस्था की लाभदायकता को प्रभावित करता है। नेक्स्ट है सर्वाधिक कठिन निर्णय। पूंजी बजटन निर्णय लेना एक दुष्कर कार्य है, कठिन कार्य है, क्योंकि इनका मूल्यांकन संस्था की भावी घटनाओं एवं क्रियाओं की अनिश्चितता पर निर्भर करता है। इसी तरह किसी विशेष विनियोग निर्णय के भावी लाभों एवं लागतों का मुद्रा एवं परिमाण में सही अनुमान लगाना भी कठिन होता है, क्योंकि ये लाभ एवं लागतें आर्थिक, राजनीतिक तथा तकनीकी कारणों से प्रभावित होते हैं। नेक्स्ट है अंशधारियों की संपदा अधिकतम करना। वित्तीय प्रबंध का मुख्य उद्देश्य अंशधारियों की संपत्ति को भी बढ़ाना होता है। इसलिए पूंजी बजटन का उद्देश्य उन दीर्घकालीन विनियोजन परियोजनाओं का चयन करना है जो दीर्घकाल में अंशधारियों की संपदा को अधिकतम कर सकें। पूंजी बजटन निर्णय अंशधारियों एवं संस्था के हितों को संरक्षण देते हैं, क्योंकि ये स्थायी संपत्तियों में अति विनियोग या न्यून विनियोग को दर्शाते हैं। अगला है लागत नियंत्रण। पूंजी व्यय कितना किया जाए और कब किया जाए, यह निर्धारित करने से पूर्व लागत लाभ तुलना की जाती है।
व्यवसाय का यह निरंतर प्रयास रहता है कि जितनी लागत निर्धारित की गई है उससे अधिक न हो। यदि कहीं विचरण होते हैं तो सुधारात्मक कार्यवाही की जाती है तथा उत्तरदायित्व एवं जवाबदेही निश्चित कर दी जाती है। और अंतिम है इसमें पूंजी संरचना नियोजन। किसी भी परियोजना द्वारा अर्जित आधिक्य पूंजी लागत पर निर्भर करता है, जो कि संस्था की पूंजी संरचना पर निर्भर है। इस प्रकार पूरी पूंजी संरचना नियोजन भी स्वतः ही हो जाता है। तो ये कुछ विशेषताएँ और महत्व थे पूंजी बजटन के। इसके बाद आते हैं हम पूंजी बजटन की प्रक्रिया पर। पूंजी बजटन की प्रक्रिया इस प्रकार से है, जैसा कि इस चार्ट में दिख रखा है। पूंजी बजटन की प्रक्रिया में सबसे पहला है परियोजना उद्भव, दूसरा है परियोजना मूल्यांकन, तीसरा है परियोजना जांच व चयन, चौथा है पूंजी बजटन एवं परियोजना क्रियान्वयन और पांचवा है इसमें निष्पत्ति समीक्षा एवं अनुवर्तन। सबसे पहला परियोजना उद्भव, परियोजना किस प्रकार से उद्भव होगी, किस प्रकार से क्या परियोजना है इसे सेलेक्ट करना, फिर उस परियोजना का मूल्यांकन करना। मूल्यांकन करने के लिए बहुत सारी तकनीक हैं जिन तकनीकों से उसका मूल्यांकन किया जाता है। फिर परियोजना की जांच व चयन करना, परियोजना को जांचा जाता है। व्यवहार में सभी पूंजी बजटन निर्णय उच्च प्रबंधक द्वारा लिए जाते हैं, फिर भी परियोजनाओं को वैज्ञानिक जांच एवं मूल्यांकन किया जाता है। इसके बाद है पूंजी बजटन एवं परियोजना क्रियान्वयन। जो एक बार परियोजना अनुमोदित हो जाती है, चयन हो जाती है, उसके बाद पूंजी बजट तैयार हो जाता है। यह उच्च प्रबंध अथवा क्रियान्वयन समिति का कर्तव्य है कि कोषों का उपयोग पूंजी बजट में किए गए आवंटन के अनुरूप हो। और आखिरी है इसमें निष्पत्ति समीक्षा एवं अनुवर्तन। परियोजना की निष्पत्ति की उनकी समाप्ति के पश्चात तथा जीवन काल में समीक्षा करने के लिए एक सुव्यवस्थित प्रक्रिया विकसित की जाती है। समीक्षा अनुवर्तन, समीक्षा या अनुवर्तन वास्तविक निष्पादन की बजट अनुमानों की तुलना के लिए किया जाता है। तो ये पूंजी बजटन की प्रक्रिया है। बस आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।